नमस्कार साथियों, हिंदी netshala में पुनः आप सभी का हार्दिक अभिनंदन है। जैसा कि आप सभी जानते हैं, अपने इस चैनल पे तैयारी करते हैं हम हिंदी की उच्च स्तरीय प्रतियोगी परीक्षाओं की। तो उसी तैयारी के क्रम में हम पढ़ रहे हैं सभी परीक्षाओं में, जी हाँ, टीजीटी, पीजीटी से लेकर आप असिस्टेंट प्रोफेसर लेवल क्या है, यूपीएससी में मेंस एग्जाम देंगे तो भी एक अनिवार्य टॉपिक है हिंदी साहित्य का इतिहास, जो आपको बीए से लेके और जब तक आप हिंदी विषय के विद्यार्थी रहेंगे, हिंदी विषय के शिक्षक बनना चाहेंगे, तब तक आपको यह टॉपिक पढ़ना ही पड़ेगा, हिंदी साहित्य का इतिहास। तो बस इसी टॉपिक की तैयारी करने के लिए हम यह पुस्तक पढ़ रहे हैं और हमने आदिकाल, भक्तिकाल, रीतिकाल को पढ़ने के बाद कल की कक्षा से आधुनिक काल को प्रारंभ कर दिया। कल की कक्षा में हमने भारतेंदु और भारतेंदु मंडल के कवियों की प्रमुख पंक्तियाँ, कविताएँ वगैरह देखी। अब आज की कक्षा का प्रारंभ हम द्विवेदी युग से करेंगे। द्विवेदी युग जिसको कि जागरण सुधार काल के नाम से भी जाना जाता है, कंफ्यूज नहीं होना है। प्रथम जहां आधुनिक काल का प्रारंभ है उस युग को हम भारतेंदु युग के नाम से जानते हैं, लेकिन उसे पुनर्जागरण काल कहा जाता है। नवजागरण या पुनर्जागरण इसको कहा जाता है जागरण सुधार काल। क्यों कहा जाता है यह कल की कक्षा में ही मैंने आपको बता दिया था। अब कक्षा को प्रारंभ करने से पहले कुछ इसकी प्रमुख प्रवृत्तियों पर मैं आपको आपका ध्यान अंकित करना चाहूंगी, क्योंकि इस पुस्तक में बहुत सी ऐसी तथ्यात्मक यह पुस्तक है। तो शुक्ल की पुस्तक में से हमने बहुत सारी चीज़ें सीखी हैं, उनका भी सार रूप में देखिए। अब भारतेंदु युग में तक, रीतिकाल तक हमने देखा कि ब्रज भाषा की प्रधानता रही, और किसकी प्रधानता रही? पद्य की, काव्य की, कविता की। लेकिन आधुनिक काल में परिवर्तन होता है, गद्य रचनाओं का आविर्भाव होता है और खड़ी बोली का भी विकास इसके अंतर्गत होता है। यहाँ सीधे पहुंच गए हैं हम रीति काल से आधुनिक काल पर, लेकिन इसके बीच में फोर्ट विलियम कॉलेज नामक एक संस्था थी जिसने 1800 में अपनी एक निर्णायक भूमिका निभाई। किसके विकास में? हिंदी खड़ी बोली के विकास में। वहाँ सदल मिश्र है ना, सदल मिश्र हैं, और वहाँ पर प्रमुख प्रमुख जैसे लल्लू लाल जी हैं, सदल मिश्र हैं, ये कई महत्वपूर्ण विद्वान हुए जिन्होंने हिंदी गद्य के विकास में अपना योगदान दिया। 1800 में फोर्ट विलियम कॉलेज की स्थापना कलकत्ता में हुई थी। तो उसके बाद धीरे-धीरे खड़ी बोली का विकास हुआ, खड़ी बोली का जो है प्रभाव हिंदी साहित्य में बढ़ता गया और इसीलिए आधुनिक काल को गद्य काल की संज्ञा भी देते हैं। पद्य भी बराबर रचा जा रहा है, लेकिन भारतेंदु युग तक गद्य की भाषा तो खड़ी बोली होने लग गई, लेकिन आपको ये ध्यान देना है कि पद्य की कविता की भाषा अभी भी ब्रज भाषा बनी हुई थी। लेकिन द्विवेदी युग में ये एक महत्वपूर्ण परिवर्तन हुआ कि गद्य के साथ साथ आपके पद्य की रचना भी, पद्य की भाषा भी खड़ी बोली होने लग गई। खड़ी बोली का महाकाव्य कौन सा है? प्रथम महाकाव्य प्रिय प्रवास पूछा जाता है, आप लोग जानते भी होंगे। तो आइए अब द्विवेदी युग को हम प्रारंभ करते हैं और आपको बेहतर तरीके से ये समझ में आएगा। कुछ प्रश्न चीज़ें ऐसी होती हैं जो पुस्तक में नहीं होती, लेकिन फिर भी आपकी जानकारी के लिए और परीक्षा में सही उत्तर के चयन के लिए आपको मालूम होना चाहिए। इसलिए मैं कोई भी टॉपिक शुरू करने से पहले भूमिका के रूप में आपको एक दो लाइनें बता देती हूँ जो परीक्षा में पूछी गई हैं, आगामी परीक्षा में पूछे जाने की संभावना भी है। डॉक्टर नगेंद्र ने द्विवेदी काल को जागरण सुधार काल नाम से अभिहित किया और इसकी समा, समय अवधि 1900 से 1918 ईस्वी तक माना। शुक्ल ने द्विवेदी युग को नई धारा द्वितीय उत्थान के अंतर्गत रखा है और समय अवधि अठारह से 1918 ईस्वी तक माना है। यानी नगेंद्र 1900 से मान रहे हैं, लेकिन ये सात साल पहले और ले गए। ये कह रहे हैं कि अठारह से ही द्विवेदी युग का प्रारंभ हो गया था, नई धारा का प्रारंभ हो गया था, जिसे ये द्वितीय उत्थान कहते हैं। शुक्ल की बुक में प्रथम उत्थान का समय क्या है, द्वितीय उत्थान का समय क्या माना गया है, ये उस बुक की इंडेक्स से आप थोड़ा सा देख लीजिएगा, क्योंकि प्रश्न इस तरीके का भी आता है। हालाँकि रामचंद्र शुक्ल का हिंदी साहित्य इतिहास जो बुक है उससे संबंधित एक वीडियो मैं लाऊँगी तो उसमें आपको करवा दूँगी। लेकिन फिर भी अगर आपके पास बुक है तो उसको थोड़ा सा आप कहीं भी जहाँ हिंदी साहित्य के इतिहास का आप चीज़ें नोट डाउन करते हो वहाँ नोट कर लीजिएगा, क्योंकि पिछले पेपर में पूछी हुई है नेट के में। अब द्विवेदी मंडल भी है, जिस प्रकार भारतेंदु मंडल है वैसे ही द्विवेदी मंडल भी तो होगा। भारतेंदु मंडल के जो कवि हैं उनकी उनकी विचारधारा एक सी होगी कुछ मामलों में। वैसे ही द्विवेदी मंडल के कवि कौन कौन हैं इनको भी देखेंगे। तो गोविंद पांडे जी और सरस्वती पांडे जी कालक्रमानुसार कवि विवरण प्रस्तुत करते हुए कहते हैं कि श्रीधर पाठक अठारह से 1928 ईस्वी खड़ी बोली के प्रथम स्वच्छंदतावादी कवि हैं। खड़ी बोली के प्रथम स्वच्छंदतावादी कवि कौन है? श्रीधर पाठक। श्रीधर पाठक ने ब्रजभाषा में मौलिक काव्य कश्मीर सुषमा की रचना सन 1904 ईस्वी में की। अब देखिए काव्य की भाषा क्या है, यहाँ पर भी ब्रज ही है। कश्मीर सुषमा इनका बहुत बार पूछा गया श्रीधर पाठक जी का, तो इन्होंने ब्रज भाषा में ही लिखा है 1904 में। श्रीधर पाठक द्वारा अनुदित काव्य ग्रंथ निम्नांकित है, थोड़ा ध्यान से पढ़िएगा क्योंकि यहाँ से प्रश्न पूछ लिया जाता है। एक मिनट, एक थोड़ी सी सेट और करते हैं, बुक सही से आपको दिखाई दे। चलिए, अनुदित रचना कौन कौन सी है और मूल रचना कौन कौन सी है? अनुदित रचना है गडेरिये और दार्शनिक। मूल रचना कौन सी है? Shepherd and and philosopher. Shepherd and philosopher. मूल रचनाकार कौन है? ग्रे। अनुदित रचना है एकांतवासी योगी अठारह सौ छियासी और मूल रचना है हर्मिट गोल्ड स्मिथ। इसके मूल रचनाकार हैं, खड़ी बोली में इसको इन्होंने अनुदित किया है। अब देखिए जो शुक्ल जी मान रहे हैं ना अठारह सौ तिरानवे, वो सही मान रहे हैं क्योंकि ये तो अठारह सौ छियासी में लिखी गई हैं, तो इनसे नई धारा का प्रवर्तन तो हो ही रहा है ना। उजड़ ग्राम अठारह सौ नवासी, डेजर्टेड विलेज, गोल्ड स्मिथ का ही ये अनुवाद है और भाषा है ब्रज भाषा। श्रांत पथिक का 1902 में अनुवाद किया, ये ट्रेवलर नाम से किसने लिखी थी? गोल्ड स्मिथ ने लिखी थी और खड़ी बोली में इसका अनुवाद किया। ऋतु संहार का ऋतु संहार नाम से ही अनुवाद किया, मूल रचनाकार कालिदास हैं और ब्रज भाषा में अनुवाद इन्होंने किया। तो जितने भी किए इन्होंने क्या करा, दो का तो ब्रज भाषा में करा और दो का खड़ी बोली में करा, लेकिन कश्मीर सुषमा की रचना भी ब्रज भाषा में करी। तो कुल मिला के द्विवेदी युग के प्रारंभ में भी कविता की भाषा लगभग ब्रज ही है, लगभग खड़ी बोली में हो रही है पर उतना नहीं जितना इसके अंतिम चरण में होगी। द्विवेदी युग समाप्त होते होते तो काव्य की भाषा खड़ी बोली हो जाएगी, लेकिन खड़ी बोली होने का तात्पर्य आप ये ना लगाएं, वर्तमान में भी बहुत से ऐसे कवि हैं जो ब्रजभाषा में रचना करते हैं। जिस भी प्रवृत्ति की प्रधानता होती है उसके आधार पर हम पढ़ते हैं, ठीक है। प्रधानता खड़ी बोली की रहेगी आगे चलकर, लेकिन ऐसा नहीं है कि संस्कृत में या ब्रज में या अवधि में रचनाएं नहीं हो रही, सब में रचनाएं हो रही हैं, आज भी हो रही हैं, लेकिन प्रधानता उस काल में जिसकी रहती है उसी को मूल प्रवृत्ति मानते हुए हम अध्ययन करते हैं। श्रीधर पाठक की खड़ी बोली में मौलिक कृतियां हैं। खड़ी बोली में कौन कौन सी लिखी हैं? वनाष्टक, देहरादून, ये गद्य रचनाएं, भारत गीत, जगत सचाई सार, स्वर्गीय वीणा, धन विजय, सांध्या अटन, गुणवंत हेमंत। तो एक तो स्वर्गीय वीणा और एक गुणवंत हेमंत इनकी पूछी हुई है, ठीक है, थोड़ा सा ध्यान देंगे। श्रीधर पाठक द्वारा श्रीधर पाठक द्वारा ब्रजभाषा में रचित मौलिक काव्य है कश्मीर सुषमा और मनोविनीत। कश्मीर सुषमा 1904 इनका पूछा हुआ है। श्रीधर पाठक ने एकांतवासी योगी की रचना लावनी या ख्याल शैली में की है तथा श्रांत पचक की रचना रौला छंद रोला छंद में की है। श्रीधर पाठक द्वारा खड़ी बोली में रचित प्रथम कविता गुणवंत हेमंत है तथा खड़ी बोली की प्रथम पुस्तक एकांतवासी योगी है। जैसे मैंने कहा खड़ी बोली में रचित प्रथम कविता कौन सी है? गुणवंत हेमंत है, ये पूछी हुई है श्रीधर पाठक की। महावीर प्रसाद द्विवेदी अठारह से 1938 का जन्म रायबरेली के दौलतपुर गांव में हुआ था। शुक्ल लिखते हैं कि हम पंडित महावीर प्रसाद द्विवेदी को पद्य रचना की एक प्रणाली के प्रवर्तक के रूप में पाते हैं। महावीर प्रसाद द्विवेदी ने गद्य और पद्य दोनों के लिए खड़ी बोली में सामान्य बोलचाल की भाषा को प्राथमिक देने की वकालत की है कि बहुत ज़्यादा कठिन हमें नहीं लिखना है, सामान्य भाषा लिखनी है। सामान्य भाषा क्यों लिखनी है? ताकि जनमानस को वो समझ में आए। और स्वतंत्रता पूर्व प्राप्ति से पूर्व का समय है ये तो ऐसी रचना रचने से क्या फ़ायदा कि जन सामान्य को वो कुछ समझ में ही नहीं आए, उसका आनंद ही न ले पाए। और उस समय कुछ क्रांतिकारी रचनाएँ भी लिखी जाती थी दबे छुपे ढंग से तो वो भी समझ में तो आनी चाहिए ना मूल संदेश क्या है और कब समझ में आएगा जब वो सरल होंगी। अब केशव की तरह कठिन काव्य का प्रेत बन जाओगे तो फिर कैसे काम चलेगा? नहीं चल पाएगा ना, जनमानस कुछ समझ ही नहीं पाएगा। भारतेंदु ने तो अंधेर नगरी जैसे नाटक के माध्यम से बहुत कुछ संदेश दे दिया और लोगों को वो रट भी गया। गाँव देहात में भी आप जाएँगे तो उसकी पंक्तियाँ ये जो चूरण चप, अब तो कम आते हैं चूरण वगैरह बेचने, अब ये कच्चा बादाम जैसे हिट हो रहा है तो उसमें चूरण चपाटे बेचने वाले आते थे। तो बचपन में उन काव्य पंक्तियों को मैंने सुना था, लेकिन तब मुझे नहीं पता था कि ये भारतेंदु के अंधेर नगरी नाटक से हैं, जैसे कि टके सेर भाजी, टके सेर खाजा, अंधेरी नगरी चौपट राजा, इसको तो सभी सुनते आए हैं, पर ये तो नहीं पता था कि अंधेर नगरी से। इसके अलावा वो चूरण खाओ गरम लाला, इसको सा, सारा चूरण खा के सारा हिंद हजम कर डाला, और मतलब इस तरीके की पंक्तियाँ चूर्ण बेचने वाले खूब गाते थे, तो वो लोकप्रिय हो गई। क्यों लोकप्रिय हो गई? क्योंकि वो सरल भाषा में थी। तो वही सरलीकरण महावीर प्रसाद द्विवेदी भी काव्य में चाहते थे। लेकिन सरलीकरण का मतलब ये नहीं है कि आप उसमें गलत लिखो। सरलीकरण तो चाहा है द्विवेदी जी ने, लेकिन महावीर प्रसाद द्विवेदी की विशेषता यही है कि सरल होने होने के साथ साथ ही वो रचनाएं व्याकरणिक रूप से शुद्ध होनी चाहिए, व्याकरणिक गलतियां हिंदी लेखन में नहीं होनी चाहिए। महावीर प्रसाद द्विवेदी ने गद्य और पद्य दोनों के लिए खड़ी बोली में सामान्य बोलचाल की भाषा को प्राथमिकता देने की वकालत की। महावीर प्रसाद द्विवेदी के अनुदित व मौलिक ग्रंथ लगभग 80 हैं और इनके प्रमुख ग्रंथ हम देख लेते हैं। काव्य संग्रह में काव्य मंजूषा, सुमन, कान्यकुब्ज अबला विलाप, देवी स्तुति शतक और कान्यकुब्ज बलि व्रतम। महावीर प्रसाद द्विवेदी ने लिखा है कि कविता का विषय मनोरंजन एवं उपदेशजनक होना चाहिए। यमुना के किनारे कैली कौतूहक का अद्भुत वर्णन बहुत हो चुका। न परकियाओं का पर प्रबंध लिखने की अब कोई आवश्यकता है और न स्वकीयाओं के गतागत की पहेली बुझाने की। चींटी से लेके हाथी पर्यंत, भिक्षुक से लेके राजा पर्यंत, मनुष्य बिंदु से लेके समुद्र पर्यंत, जल अनंत, आकाश अनंत, पृथ्वी अनंत, पर्वत, सभी पर कविता हो सकती है। ठीक है, तो कुल मिला के ये कह रहे हैं कि रीति काल में परकिया और स्वकीय पत्नी प्रेयसी और परकिया वही जो बाहर वाली है, घर वाली बाहर वाली, उन पर कविता करने की कोई ज़रूरत नहीं है। चींटी से लेके हाथी पर्यंत तक आप कविता के विषय ढूंढ सकते हो। तो ये जो चीज़ है आपको याद रखनी है, पूछी हुई है चींटी से लेके हाथी पर्यंत ये वाली लाइन। ठीक है, अब महावीर प्रसाद द्विवेदी की यहाँ पर चर्चा हो रही है, तो मैं आपको हिंदी बुकशाला पर अभी करवा रही हूँ निबंध कविता क्या है। ठीक है, हिंदी netshala, हिंदी बुकशाला दो चैनल है, तो हिंदी बुकशाला पर अपना चल रहा है कविता क्या है। उसमें भी मैंने बताया था कि महावीर प्रसाद द्विवेदी जी ने बहुत ही सरल तरीके से कविता के विषय में बताया, लेकिन शुक्ल जी ने पूरी गंभीरता के साथ कविता के उद्देश्यों को, उसके मार्मिक पक्ष क्या हैं, लोक व्यवहार में उसकी क्या योगदान है, सृष्टि के प्रसार में वो किस प्रकार योगदान देती है, इन सभी तथ्यों को समेटते हुए कविता क्या है निबंध की रचना की है। आपके अधिकांश परीक्षाओं के सिलेबस में है तो आप पढ़ लीजिएगा, व्याख्या सहित मैं आपको वो बता रही हूँ। दूसरा, महावीर प्रसाद द्विवेदी के कहने पर ही महावीर प्रसाद द्विवेदी ने एक निबंध लिखा, भारतीय कवियों की नारी विषयक उदासीनता। तो उनको पढ़कर ही, उनसे प्रेरणा लेकर ही मैथिली शरण गुप्त ने साकेत की रचना की है। ये प्रश्न परीक्षाओं में पूछे जाने वाले हैं, इसलिए मैं आपको बताती हूँ वीडियो के माध्यम में, ठीक है। बाकी ये बुक है तो आप इसको पढ़ तो आप स्वयं भी लोगे ना, मेरा पढ़ाने का मतलब ही क्या है जब आपको एक भी प्रश्न एक्स्ट्रा जानने को ना मिले। तो साकेत की रचना किसके कहने पर की थी? महावीर प्रसाद द्विवेदी के से प्रेरणा ग्रहण कर कर ही महा मैथिली शरण गुप्त ने साकेत में उर्मिला का वर्णन किया, यशोधरा, ये सारे विष्णुप्रिया, इन नारी स्त्री सॉरी इतिहास के जो उपेक्षित नारी पात्र हैं उनको आधार बनाकर ग्रंथ रचना की। और साकेत का नवम सर्ग बहुत सारी परीक्षाओं की श्रेणी में सिलेबस में लगा हुआ है और साकेत का नवम सर्ग हमारे चैनल के टॉप मोस्ट वीडियो में से एक है, चैनल पे उपलब्ध है पूरा नवम सर्ग, तो आप वहां से देख लीजिएगा। और इसका प्रश्न भी, एक प्रसंग भी पूछा गया, महावीर का यदि मिलता नहीं प्रसाद, तो इस तरीके से महावीर के मंगलाचरण के रूप में वह श्लोक लिखा है। महावीर का एक अर्थ है हनुमान जी और दूसरा अर्थ है क्या? दूसरा अर्थ है महावीर प्रसाद द्विवेदी। आगे बढ़ते हैं। महावीर प्रसाद द्विवेदी द्वारा रचित अनुदित काव्य है विनय शतक भरथरी, भरथरी के वैराग्य शतक का दोहों में अनुवाद, बिहार वाटिका जयदेव के गीत गोविंद का संक्षिप्त अनुवाद, स्नेहमाला भरथरी के श्रृंगार शतक का दोहों में अनुवाद, गंगा लहरी पंडित राज जगन्नाथ की गंगा लहरी का सवैया में अनुवाद, ऋतु तरंगिणी कालिदास के ऋतु संहार का छाया अनुवाद। महावीर प्रसाद द्विवेदी की प्रसिद्ध कविता है सर्गो नरक ठिकाना नाही। अयोध्या, अब इसके बाद अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध को देखते हैं। इनका समय सीमा रहेगी अठारह सौ पैंसठ से उन्नीस सौ सैंतालीस को। गणपति चंद्रगुप्त ने आधुनिक काल का दूसरा सूरदास कहा है, क्योंकि इन्होंने कृष्ण काव्य बहुत ज्यादा लिखा, प्रिय प्रवास लिखा है। और सूरदास ने क्या लिखा है? क्या लिखा है, क्या लिखा है सूरदास ने? कौन सा लिखा है? सूरसागर, हम्म, भ्रमर गीत, उद्धव गो, गोपी संवाद। किसने कहा है? गणपति चंद्रगुप्त ने कहा है, ध्यान रखिएगा। हरिऔध ने तीन प्रबंध काव्य लिखे। प्रिय प्रवास 1914, 17 सर्ग हैं प्रिय प्रवास में। कृष्ण के बचपन से लेकर मथुरा प्रस्थान तक का वर्णन है। कितने सर्ग हैं प्रिय प्रवास में? सत्रह। पारिजात में आध्यात्मिक एवं धार्मिक विषयों का वर्णन है। उन्नीस सौ सैंतीस में लिखा, पंद्रह इसके सर्ग हैं। वैदेही वनवास 1941 में लिखा गया, इसके 18 सर्ग हैं। इसमें राम के द्वारा सीता के निर्वासन की कथा है। प्रिय प्रवास को खड़ी बोली हिंदी का प्रथम महाकाव्य माना जाता है। प्रिय प्रवास का सर्वप्रथम नाम ब्रजांगना विलाप था।
यह संपूर्ण काव्य संस्कृत के वर्ण वृत्तों पर आधारित है। पहले क्या ना था? व्रजांगना विलाप, फिर क्या किया? प्रिय प्रवास। प्रिय प्रवास में सत्रह सर्ग है और उनके नाम मतलब नाम नहीं, उनके ये आपको याद होना चाहिए कि प्रिय प्रवास का रचना काल 1914 है और सत्रह सर्ग। हरिऔध के अन्य अन्य प्रमुख ग्रंथ हैं मैं निशान लगवाऊँगी, वो आप अच्छे से याद कीजिएगा, पढ़ने आपको सभी हैं, मतलब पढ़ने से तात्पर्य जानकारी होनी चाहिए। कृष्ण शतक अठारह दूसरे नंबर पे निशान नोट डाउन करिएगा, रसिक रहस्य अठारह सौ निन्यानवे, प्रेमाम्बुद वारिधि 1900, प्रेम प्रमज 1900, प्रेमाम्बु प्रस्वरण 1901, प्रेमाम्बु प्रभा 1901, चौखे चौपदे सातवें नंबर पे, पे निशान लगाइए 1932, चुभते चौपदे 1924 निशान लगाइएगा, पद्म प्रसून 1925, बोलचाल 1928, रस कलश 1931, फूल पत्ते 1935, कल्पलता 1937, ग्राम गीत 1938, हरिऔध सतसई 1940 और मर्म स्पर्श उन्नीस सौ छप्पन। हरिऔध द्वारा ब्रजभाषा में रचित रस कलश एक रीति ग्रंथ है। रस कलश कैसा है? रीति ग्रंथ है जो 1931 में लिखा गया है और स्पेशल है, इसीलिए पूछा जाता है। हरिऔध कृत चौखे चौपदे और चुभते चौपदे और बोलचाल मुहावरेदार भाषा में लिखा गया है। हरिऔध को कवि सम्राट तथा प्रिय प्रवास पर इन्हें मंगला प्रसाद पारितोषिक प्रदान किया गया था। रामचरित उपाध्याय अठारह से 1938 द्विवेदी युग के प्रमुख सूक्तिकार के रूप में प्रसिद्ध हैं। रामचरित उपाध्याय के प्रमुख काव्य हैं रामचरित चिंतामणि, राष्ट्रभारती, देवदूत, देवसभा, विचित्र विवाह, भारत भक्ति, देवी द्रौपदी और सूक्त मुक्तावली। मैथिली शरण गुप्त को आधुनिक युग का तुलसी स्वीकार किया जाता है। किस किसके आधार पर? इनके साकेत के आधार पर। ठीक है, जैसे रामचरितमानस की रचना करी वैसे इन्होंने तुलसी ने जैसे रामचरित की रचना की इन्होंने साकेत की करी। मैथिली शरण गुप्त का समय है अठारह सौ छियासी से उन्नीस सौ चौसठ। खूब जिए मन करके, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। यहाँ पर सत्तर अस्सी साल जिए हैं। मैथिली शरण गुप्त का संक्षिप्त जीवन वृत्त निम्नांकित है। अगर भारतेंदु इतना जी जाते ना, चौंतीस वर्ष में ही कमाल कर गए, अगर इतना जी जाते तो पता नहीं क्या ही आज हिंदी साहित्य का रंग दूसरा ही होता। खैर, जन्म स्थान है चिरगांव झांसी और पिता है रामशरण दास, गुरु है महावीर प्रसाद द्विवेदी और प्रथम कविता है हेमंत और प्रथम काव्य संग्रह है रंग में भंग 1909 और हेमंत 1905।
अब जो है, मैंने आपको साकेत जिस पुस्तक से पढ़ाया है वो राजस्थान बोर्ड की ट्वेल्थ क्लास में चलने वाली पुस्तक थी। पहले ट्वेल्थ में चलती थी, तब एनसीईआरटी का सिलेबस नहीं था। तो उसमें अठारह दिया हुआ है जन्म और साकेत का प्रकाशन वर्ष भी कुछ और दिया है। तो उसको सही करके मैंने कमेंट बॉक्स में लिख दिया है, इनका जन्म अठारह सौ छियासी में हुआ और साकेत का प्रकाशन वर्ष 1931 में हुआ। ये बहुत बार मैं बता चुकी हूँ, कमेंट में भी लिख सक, लिख चुकी हूँ, पिन भी कर चुकी हूँ, लेकिन फिर भी आप एक बार और देख लीजिएगा। बाकी साकेत से संबंधित एक शॉर्ट वीडियो मेरा अभी लाने का प्लान है, देखते हैं कब आ पाता है। तो उसमें और आपको बेहतर तरीके से मैं चीज़ें क्लियर कर दूँगी और सार रूप देखने के बाद आप फिर पूरा पढ़ लें, लेकिन साकेत का कोई भी वो पद जो है आपको छोड़ना नहीं है, ठीक है। जितने भी नवम सर्ग में पद लगे हुए हैं परीक्षा उपयोगी दृष्टि से मैंने बहुत अच्छे से आपको कराए हैं। और हाँ, जो पहला वीडियो होता है वो व्याख्यात्मक तरीके से, क्योंकि उसमें हम भूमिका पर चर्चा करते हैं, थोड़ा लंबा हो जाता है। बाकी सब आपके उतने लंबे नहीं होते, तो आप ध्यान से देखिएगा। थोड़ा सा क्या है, मैथिली शरण गुप्त द्वारा रचित काव्य ग्रंथ निम्नांकित है। रंग में भंग 1909, जयद्रथ व्रत 1910, किसान 1917, बिकट भट्ट उन्नीस सौ उनतीस, गुरुकुल उन्नीस सौ उनतीस, साकेत 1931, भारत भारती 1912, झंकार उन्नीस सौ उनतीस, यशोधरा 1932, द्वापर 1936, जय भारत उन्नीस सौ बावन, विष्णुप्रिया उन्नीस सौ सत्तावन, सिद्धराज 1936, हिंदू 1927, वैतालिक 17 और पंचवटी 1925। याद करिएगा, इनकी रचनाएँ पूछ ली जाती हैं, क्रमानुसार लगाने को भी पूछ ली जाती हैं। हिंदी साहित्य में रामचरितमानस के बाद दूसरा स्तंभ मैथिली शरण गुप्त कृत साकेत है। मैथिली शरण गुप्त को साकेत रचना की मूल प्रेरणा सन 1908 में सरस्वती पत्रिका में महावीर प्रसाद द्विवेदी के लेख कवियों की उर्मिला विषयक उदासीनता से मिली। यह लेख महावीर प्रसाद द्विवेदी ने अपने छद्म नाम भुजंग भूषण भट्टाचार्य नाम से प्रकाशित कराया। साकेत शब्द मूलतः पाली का शब्द है जिसका अर्थ है अयोध्या। इसमें बारह सर्ग हैं। डॉक्टर नगेंद्र ने इसे जनवादी काव्य कहा है। शुक्ल ने गुप्त जी को सामंजस्यवादी कवि कहा है। मैथिली शरणगुप्त को भारत भारत रचना की मूल प्रेरणा मुदस्स से हाली तथा ब्रजमोहन दात्रेत कैफीकृत भारत दर्पण पुस्तक से प्राप्त हुई। मैथिली शरणगुप्त स्वयं को कौटुंबिक कवि मात्र कहा है। इन्हें भारत भारती लिखने पर महात्मा गांधी ने राष्ट्र कवि की उपाधि दी थी। और आपको ये जानकर बहुत खुशी होगी कि आपके लिए ये रचना मैं मंगवा चुकी हूँ भारत भारती, मेरे पास है, मैं दिखा देती हूँ बस आपको इसे पढ़ाने के लिए। जैसे ही ये ये इनकी भारत भारती है, ठीक है, ये मैंने आपको पढ़ाने के लिए मंगवा ली है। बस जल्दी ही इसे शुरू करेंगे। अब कौन से चैनल पे शुरू कर पाएंगे यह तो देखना होगा, पर बहुत ही जो है सुंदर रचना है। इसके बारे में मैं क्या ही कहूँ, कहूँगी बहुत कुछ कहूँगी और सब कुछ कहूँगी, लेकिन थोड़ा सा समय तो देखो जी लगेगा, क्योंकि इसलिए लगेगा क्योंकि अब जब हम ये पढ़ रहे हैं, कौन सी वाली ये रचना जब हम पढ़ रहे हैं तो इसे पूरा ही पढ़ें, उसके बाद ही दूसरी रचना को उठाएं, ठीक है। और ये वाला पद इसका देखिए पूछा जाता है परीक्षा में, निशान भी आप लगा सकते हैं। हम कौन थे, क्या हो गए और क्या होंगे अभी, आओ विचार विचारें आज मिलकर ये समस्याएं सभी, ठीक है। तो बहुत ही अच्छी बुक है, इसको पढ़ाएंगे। ये आपके आईएएस वाले सिलेबस में भी है। तो आपकी बालकांड, अयोध्या सॉरी रामचरितमानस का बालकांड पढ़ाने के लिए भी आपकी रिक्वेस्ट आ रही है। आज भी कमेंट मेरे पास हिंदी बुकशाला पर आया है। इसके अलावा पूर्व में भी बालकांड आप पढ़ना चाह रहे हैं, भारत भारती भी आपको पढ़नी है, है ना। और ये सारी रचनाएं मेरे पास उपलब्ध हैं, लेकिन वीडियो तो दो वीडियो पर डे डल रहे हैं, एक netshala पे और एक बुकशाला पर। तो मुझे लगता है काफ़ी हैं। अगर दोनों चैनल को सब्सक्राइब करके आप डेली वीडियो, दो वीडियो ये डेली देखने जो मैं डेली डाल रही हूँ। इसके अलावा पूर्व में भी हिंदी साहित्य की तैयारी के लिए आपको शुक्ल देखना है। देखिए मैं ये किताब आपको पढ़ रहे पढ़ा रही हूँ क्योंकि ये वस्तुनिष्ठ और तथ्यात्मक अध्ययन है, लेकिन ये शुक्ल की किताब का विकल्प नहीं हो सकता। शुक्ल की किताब आपको पढ़नी ही है। वो पूरी प्लेलिस्ट में मैं पहले इसलिए ही पढ़ा दी थी, आज से लगभग साल भर पहले मैंने आपको वो पुस्तक पूरी करवा दी, साल छः महीने तो हो ही गए होंगे, क्योंकि वो आपके लिए वर, वरदान के समान है वो पुस्तक। उसको नहीं करोगे तो सारी चीज़ें आपको उलझ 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 कर रह जाओगे आप, आपके कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं होंगे, आपको समझ में नहीं आएगा कि हिंदी साहित्य में कब क्या हुआ। एक बार थोड़ी बड़ी है, थोड़ी भाषा कभी कभी क्लिष्ट हो जाती है, लेकिन एक बार उसे पढ़ लिया, कहते हैं ना इसको कर डाला तो लाइफ झिंगा लाला वाली स्थिति आपकी हो जाएगी, मजे आ जाएंगे आपको हिंदी साहित्य पढ़ने में। ठीक, आगे बढ़ जाते हैं, बातें बहुत सारी कर लेते हैं हम लोग बीच बीच में। मैथिली शरण गुप्त द्वारा अनुदित काव्य है प्लासी का युद्ध, मेघनाथ वध और वृत्र संहार। मैथिली शरण गुप्त ने बांग्ला कवि माइकेल मधुसूदन दत्त की रचनाओं का मधुप उपनाम से अनुवाद किया। गुप्त जी ने मार्क्स की पुत्री जैनी पर जयनी नामक काव्य लिखा है। गुप्त जी को द्विवेदी काल में हरिगीति का छंद का बादशाह कहा गया है। द्विवेदी मंडल के अन्य कवि देख लेते हैं। गिरिधर शर्मा नवरत्न अठारह सौ इक्यासी से अठारह उन्नीस सौ इकसठ झालरापाटन थे ये का जन्म स्थान था। मातृवंदना इनकी मौलिक कृति है। लोचन प्रसाद पांडे अठारह सौ छियासी से उन्नीस सौ उनसठ बालापुर मध्य प्रदेश के रहने वाले थे। प्रवासी, मेवाड़ गाथा, महानदी, पद्म पुष्पांजलि, मृगी दुखमोचन इनकी रचनाएं हैं। तो इनका ये जो मेवाड़ गाथा है प्रसिद्ध है इनका, लोचन प्रसाद पांडे का।
गिरिधर शर्मा ने गोल्ड स्मिथ कृत हर्मिट का संस्कृत श्लोकों में अनुवाद किया। सन 1928 में गिरधर शर्मा ने माघ के शिशुपाल वध के दो सर्गों का हिंदी माघ नाम से अनुवाद किया। लोचन प्रसाद पांडे ने चित्तौड़ के भीमसेन के अपूर्व स्वत्य त्याग तथा कथा नंददास की रास पंचायती के ढंग पर, त्याग की कथा नंददास की रास पंचाध्यायी के ढंग पर लिखी है। जैसा कि मैंने कहा कि इनकी ये कृति है ना, मेवाड़ गाथा, काफ़ी प्रसिद्ध है। लोचन प्रसाद पांडे कृत मृगी दुख मोचन में इनकी पशुओं तक पहुँचने वाली व्यापक और सर्वभूत दया पूर्ण काव्य दृष्टि का पता चलता है। लोचन प्रसाद पांडे को काव्य विनोद तथा साहित्य वाचस्पति की उपाधि प्राप्त थी। लोचन प्रसाद पांडे को काव्य विनोद और साहित्य वाचस्पति की उपाधि मिली। अब द्विवेदी मंडल के बाहर के कवियों को काल क्रमानुसार देखते हैं और देखिए, काल क्रमानुसार देखना भी है और यहाँ से क्रमानुसार लगाए जाने वाले प्रश्न बनते भी हैं। कवि हैं नाथुर शर्मा, नाथुराम शर्मा शंकर। अठारह से 1932 अलीगढ़ के हैं। अनुराग रत्न, शंकर सरोज, शंकर सर्वस्व और गर्भरंडा रहस्य। तो ये गर्भरंडा रहस्य इनकी जो पुस्तक है, ये पूछी हुई है। बाल मुकुंद गुप्त अठारह से 1907 रोहतक के हैं। स्फुट कविता इन्होंने लिखी है और शिव शिव शंभू के चिट्ठे प्रसिद्ध है इनका। लाला भगवान दीन का है 1866 से 1933 फतेहपुर के हैं ये वीर छत्राणी, वीर बालक, वीर पंचरत्न और नवीन वीन। राय प्रसाद देवी प्रस, राय देवी प्रसाद पूर्ण पूर्ण अठारह सौ अड़सठ से 1915 जबलपुर धराधर धावन स्वदेश कुंडल इनकी रचना है। स्वदेशी कुंडल। मृत्युंजय राम रावण विरोध वसंत वियोग और पूर्ण संग्रह इनकी रचना है। सैयद अमीर अली मीर 1873 से 1937 सागर उल्हाना पंचक और अन्योक्ति शतक। कामाता प्रसाद गुरु 1875 से उन्नीस सागर के निवासी थे एमपी के। भौमासुर वध, विनय पचासा, पद्म पुष्पावली, शिवाजी और दासी रानी। ये वही कामाता प्रसाद गुरु हैं जिनका व्याकरण हम पढ़ते हैं ना। कामाता प्रसाद गुरु का ये भी बुक मैंने मंगाई थी और इन सबको बुक जो मंगाई थी, इनका वीडियो भी मंगाया था। तो ये ये वाले कामाता प्रसाद गुरु हैं, देख लीजिए। कामाता प्रसाद गुरु की फ़ोटो भी दिखा देती हूँ क्योंकि ये बुक यहीं पास में रखी है और ये कामाता प्रसाद गुरु का हिंदी व्याकरण है, ठीक है। तो कई सारी किताबें आज मेरे पास रखी हुई हैं। गया प्रसाद शुक्ल सनेही उन्नाव के रहने वाले थे। कृषक क्रंदन पूछा जाता है भाई, इनका निशान लगाइएगा। कृषक क्रंदन प्रेम पचीसी पूछा जाता है, राष्ट्रीय वीणा पूछा जाता है, करुणा कावंद कादम्बनी और त्रिशूल तरंग भी देख लीजिएगा। रूप नारायण पांडे लखनऊ के रहने वाले थे। पराग और वन वैभव इन्होंने लिखा। राम नरेश त्रिपाठी जौनपुर के रहने वाले हैं, अठारह सौ नवासी से उन्नीस सौ बासठ मिलन, पथिक, मानसी, स्वप्न, कविता, कौमुदी सभी पूछे जाते हैं। कुछ भी नहीं छोड़ना, मानसी को थोड़ा कम देख सकते हैं, बाकी मिलन 1917, पथिक 1920, स्वप्न उन्नीस और कविता कौमुदी पूछी जाती हैं। पूरी ही रचनाएँ आपको इनकी याद करनी है। ठाकुर गोपाल शरण सिंह अठारह सौ इक्यानवी से 1960 रीवा एमपी के रहने वाले थे। माधवी, मानवी, संचिता, ज्योतिषमती रचनाएँ। मुकुटधर पांडे अठारह सौ पचानवे से उन्नीस सौ चौरासी बालापुर, आँसू, उद्गार, पूजा फूल और कानन कुसुम। तो मुकुटधर पांडे के कानन कुसुम, आँसू, उद्गार, ये थोड़ा देख लीजिएगा। ये वही मुकुटधर पांडे हैं जिन्होंने जिन्हें जिन्होंने छायावाद नाम के जो प्रवर्तक हैं। नाथू शर्मा समस्या पूर्ति और अतिशयोक्तिपूर्ण कविता करने में प्रवीण थे। नाथुराम शर्मा शंकर को कविता कामनी कांत, भारतेंदु प्रज्ञा और सा, साहित्य सुधाकर की उपाधियाँ प्राप्त थी। नाथुराम शर्मा शंकर कृत गर्भरंडा रहस्य एक प्रबंध काव्य है जिसमें विधवाओं की बुरी स्थिति और देव मंदिरों के अनाचार का वर्णन किया गया है। राय देवी प्रसाद पूर्ण ने 1902 में कालिदास के मेघदूत का ब्रज भाषा में धाराधार धावन शीर्षक से अनुवाद किया। राय देवी प्रसाद पूर्ण की खड़ी बोली में रचित कविताएँ हैं अलमतास, वसंत वियोग, स्वदेशी कुंडल, नए सन का त्याग, नवीन संवत्सर का स्वागत। तो हमने कौन सा निबंध पढ़ा था? हमने पढ़ा था हिंदी बुकशाला पर शिरीष के फूल, उसमें अमलतास नामक फूल का भी वर्णन आया था। कामाता प्रसिद्ध गुरु की प्रसिद्धि का मूल आधार उनका हिंदी व्याकरण है। इन्हें हिंदी भाषा का पाणिनि भी कहा जाता है। कामा प्रसाद गुरु का भौमासुर बद और विनय पचासा ब्रजभाषा में तथा पद्म पुष्पावली पद्म पुष्पावली इनका खड़ी बोली में है। गया प्रसाद शुक्ल की श्रांगारिक रचनाएँ स्नेही उपनाम से लिखते थे तथा राष्ट्रीय भावनाओं की कविताएँ त्रिशूल उपनाम से लिखते थे। स्नेही खड़ी बोली में कविता और सवैया छंदों का प्रयोग में प्रवीण थे और रामनरेश त्रिपाठी स्वच्छंदतावाद के दूसरे प्रसिद्ध कवि। पहले कौन से थे? श्रीधर पाठक और दूसरे हुए रामनरेश त्रिपाठी। त्रिपाठी ने मिलक, मलिन, सॉरी, मिलन, पथिक और स्वप्न शीर्षक से तीन काल्पनिक खंड काव्य लिखे। त्रिपाठी कृत मानसी फुटकर कविताओं का संग्रह है। कविता कौमुदी शीर्षक में आठ भागों में ग्राम गीतों, उर्दू, बांग्ला और संस्कृत की कविताओं का संकलन एवं संपादन किया है। मुकुटधर पांडे को आचार्य शुक्ल ने छायावाद का प्रवर्तक स्वीकार किया है। मुकुटधर पांडे लोचन प्रसाद पांडे के अनुज थे। इन्हें पांडे बंधु भी कहा जाता है। गुप्त और मुकुटधर पांडे द्विवेदी युग के प्रसिद्ध प्रगीतकार माने गए। द्विवेदी काल में ब्रजभाषा काव्य काल क्रमानुसार दिया है, इसको भी देखेंगे।
देखिए, इन बुकों में क्या है कि तथ्य ज़्यादा है और इसमें व्याख्या के लिए चीज़ें कम है तो कभी कभी क्या होता है कि बोर हो जाते पढ़ते पढ़ते। समझाने को कुछ है ही नहीं, किताबें हैं, उनका वर्ण विषय उसमें मैं क्या समझाऊं। जगन्नाथ दास रत्नाकर का संचित जीवन व्रत है। जगन्नाथ दास मूल नाम है, जीवन काल है अठारह सौ छियासठ से 1932, पिता है पुरुषोत्तम दास, गुरु है नवनीत लाल चतुर्वेदी, उपनाम है रत्नाकर। रत्नाकर उर्दू में जकी नाम से कविता करते थे। रत्नाकर के काव्य कृतियाँ हैं गंगावतरण, उद्धव शतक, हरिश्चंद्र हिंडोला, श्रृंगार लहरी, कलकाशी, वीराष्टक। तो नाम लगा देना है आपको निशान। गंगावतरण देख लीजिएगा 1927 इंपॉर्टेंट है। उद्धव शतक उन्नीस सौ उनतीस इंपॉर्टेंट है। हिंडोला उन्नीस सौ चौवन इंपॉर्टेंट है। बाकी श्रृंगार लहरी भी इंपॉर्टेंट है। रत्नाकर ने अंग्रेजी विद्वान पोप के ऐसे ऑन क्रिटिसिज्म का रोला छंद में समालोचना दर्श शीर्षक से अनुवाद किया। ठीक है, देखिए आलोचना के क्षेत्र में इन्होंने शुरुआत कर दी है। सत्यनारायण कवि रत्न की समस्त रचनाओं का संकलन बनारसी दास चतुर्वेदी ने हृदय तरंग शीर्षक से प्रकाशित करवाया। कविरत्न की प्रसिद्ध रचना भ्रमरदूत और प्रेमकली। कविरत्न ने भवभूति के उत्तर रामचरित्र और मालती माधव तथा लॉर्ड मैकाले के अंग्रेजी खंडकाव्य होरे शश का ब्रजभाषा में अनुवाद किया। द्विवेदी युग महत्वपूर्ण कवि और महाकाव्य द्वारका प्रसाद मिश्र कृष्णायन 1943, बलदेव प्रसाद मिश्र साकेत संत 1940, उदयशंकर भट्ट तक्षशिला उन्नीस सौ उनतीस, प्रताप नारायण पुरोहित नल नरेश उन्नीस सौ तैंतीस। गुरु भक्त सिंह, नूरजहां, विक्रमादित्य, अनूप शर्मा, सिद्धार्थ, शर्वाणी और वर्धमान, श्याम नारायण पांडे, हल्दी घाटी और जौहर और मनोहर महतो, आर्यवर्त, हरदयाल सिंह, दैत्यवंश और रावण। श्याम नारायण पांडे याद कर लीजिएगा, हल्दी घाटी और जौहर प्रसिद्ध राजस्थानी कवि हैं। हल्दी घाटी इनकी कविता सुन लोगे ना आप, और जौहर वाली, मतलब दोनों ही कविता बहुत महत्वपूर्ण है, आपके मन को झंकृत कर देने वाली कविताएँ। अब द्विवेदी युगीन कवियों की महत्वपूर्ण काव्य पंक्तियाँ हम कल पढ़ेंगे। कक्षा हो गई है आपकी काफी लंबी, तो हिंदी बुकशाला और हिंदी netshala दोनों की प्लेलिस्ट चेक करते रहिएगा। बुकशाला एक अलग चैनल है, आपको सब्सक्राइब करना है हिंदी बुकशाला, वो अपना ही चैनल है, हिंदी netshala का ही भाग आप उसे कह सकते हैं। तो दोनों चैनल आपको सब्सक्राइब करने हैं, दोनों की प्लेलिस्ट चेक कर लेनी है और चैनल पे उपस्थित वीडियो को अपने मित्रों तक, अपने जानकारों, संबंधियों तक शेयर करें। हिंदी की बेहतरीन रचनाओं को तो आप अपने सभी WhatsApp group, social media group में अपने रिश्तेदारों, परिवारजनों तक पहुंचाएं। बाकी जिन पर हिंदी विषय के रूप में उन्हें हिंदी netshala की वीडियो भेज सकते हैं। मिलती हूँ कल, तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद, जय हिंद।